नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका vrhfacts में। आज हम इस वीडियो में आपको डिफेंस रिलेटेड तीन अपडेट देंगे। पहली अपडेट अमेरिका से आ रही है pakistan पर, दूसरी अपडेट भारतीय सेना हाई मोबिलिटी टोही व्हीकल की खरीद पर है, तीसरी अपडेट भी भारतीय सेना से आ रही है, वह भी high mobility vehicle six into six gun towing vehicle की खरीद पर है। तीनों अपडेट पर आपको पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में, आप इस वीडियो को अंत तक देखना और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए चलते हैं बिना टाइम गवाए अपनी अपडेट पर। दोस्तों, अमेरिका ने मिसाइल प्रसार और असुरक्षित परमाणु गतिविधि के लिए छह पाकिस्तानी कंपनियों को अपनी इन टाइटल लिस्ट में रखा है। वीडियो पे आगे चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि इन टाइटल लिस्ट आखिरकार है क्या। यह एक ट्रेड रिस्ट्रिक्शन सूची है जो United State Department Bureau of Industry and Security द्वारा पब्लिश की जाती है। ये जो pakistan की छह कंपनियों को इन टाइटल लिस्ट में रखा है, ये कंपनियां रूस, Switzerland, Pakistan, United Arab Emirates जैसे देशों की दो दर्जन संस्थाओं का हिस्सा थी, जिन्हें अमेरिका commercial department of entity list में जोड़ा गया था। आपको बता दें कि आज commercial department bureau of industry and security ने एक नया नियम जारी किया जो 26 एंट्रीज के तहत एंटिटी लिस्ट में 24 नई संस्थाओं को जोड़ता है। ये जो छह कंपनियां हैं ये सारी पाकिस्तानी बेस्ड कंपनियां हैं। इनमें Dynamic Engineering Corporation, Rainbow Solution, Universal Drilling Engineers, एनर Equi Private Limited, NAR Technologies और ट्रोजेंस है। इन कंपनियों को असुरक्षित परमाणु गतिविधि और मिसाइल प्रसार संबंधी गतिविधियों के लिए एंटिटी लिस्ट में जोड़ा गया था। दोस्तों, वैसे तो पूरा pakistan ही असुरक्षित है, पर अभी अमेरिका ने सिर्फ छह कंपनियों को ही असुरक्षित बताया है। आपका क्या कहना है pakistan की इस नई कामयाबी के बारे में, प्लीज कमेंट करना। चलिए चलते हैं अगली अपडेट पर जो हमारी भारतीय सेना से आ रही है। भारतीय सेना बख्तरबंद और मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री यूनिट्स के लिए 91 उच्च गतिशीलता टोही वाहन की खरीद की तलाश में है, जो मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री यूनिट के कमांड, टोही एलिमेंट्स और निगरानी कार्यों के लिए बख्तरबंद रेजिमेंट द्वारा नियोजित किया जाएगा। इस वाहन में पर्याप्त गतिशीलता होनी चाहिए, बोर्ड पर सैनिकों को सुरक्षित करना चाहिए। इसके अलावा वेपन, एम्यूनिशन, सर्विलांस और कम्युनिकेशन इक्विपमेंट कैरी करने की क्षमता होनी चाहिए। ये वाहन अलग-अलग मौसमों की स्थिति में ऑन रोड और ऑफ रोड मूवमेंट कर सके। बर्फ से ढके हुए क्षेत्र सहित उच्च ऊंचाई वाले पहाड़ी इलाकों में संचालित किया जाना चाहिए। ये वाहन एक four by four right hand drive होना चाहिए। इस वाहन की cruise range minimum 400 kilometre on road, इसके साथ ही 200 किलोमीटर ऑफ रोड होनी चाहिए। पेलोड ले जाने की क्षमता डेढ़ टन से कम नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, अगली अपडेट भी हमारी भारतीय सेना से आ रही है। इसमें भी भारतीय सेना गन टोइंग व्हीकल खरीदना चाहती है। भारतीय सेना को 252 जीटीवी यानी कि गन टोइंग व्हीकल six into six की खरीद के लिए एओएन जारी किया गया है। GTV six into six one fifty five M M artillery gun और एयर डिफेंस रडार को टो करने के लिए एक हाई मोबिलिटी व्हीकल है। इस व्हीकल को 20 टन की गन और रडार खींचने में सक्षम होना चाहिए। इस वाहन का इंजन माइनस पंद्रह से लेकर माइनस पांच के बीच और प्लस चालीस डिग्री से लेकर प्लस अड़तालीस डिग्री के बीच अधिकतम तापमान में काम करने की क्षमता होनी चाहिए। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि ठंड में इंजन काम नहीं करते हैं, इसलिए इस व्हीकल में ठंडी जलवायु में इंजन को चालू करने के लिए उपयुक्त उपकरण प्रदान किए जाने चाहिए। ये व्हीकल 8000 किलोग्राम या उससे अधिक का पेलोड ले जाने में सक्षम होना चाहिए। इसके साथ वह कीचड़ और रेतीली जगहों पर भी आराम से चल सके। दोस्तों, आपको क्या लगता है तीनों अपडेट्स पर? प्लीज कमेंट करना और मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।